भारतीय स्टेट बैंक की नौकरी सभी सेंट्रलाइज्ड बैंकों की नौकरियों में से सबसे अच्छी मानी जाती है। इस बैंक में प्रोबेशनरी ऑफिसर की नौकरी पाने का क्रेज युवाओं के बीच हमेशा बना रहता है। SBI ने 2000 पीओ के पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन भी जारी किया है। इन पदों के लिए आवेदन करने के लिए केवल तीन दिन बचे हुए हैं। जिन उम्मीदवारों ने अभी तक आवेदन नहीं किया है, वे आधिकारिक वेबसाइट के जरिए 27 सितंबर तक या उससे पहले अप्लाई कर सकते हैं। इन पदों के लिए उम्मीदवारों का फाइनल चयन फेज टू यानी मुख्य परीक्षा और फेज थ्री यानी साक्षात्कार और समूह अभ्यास राउंड में प्राप्त अंकों के आधार पर होगा। परीक्षा पास करने वालों को छत्तीस हजार से तिरसठ हजार आठ सौ चालीस के स्केल पर इकतालीस हजार नौ सौ साठ रुपए की सैलरी पर प्रोबेशनरी ऑफिसर या मैनेजमेंट ट्रेनी के रूप में शामिल किया जाएगा। SBI पीओ पद के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों के पास किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में ग्रेजुएट की डिग्री या समकक्ष योग्यता होनी चाहिए। ग्रेजुएट के फाइनल ईयर या सेमेस्टर में पढ़ने वाले व्यक्ति भी अंतिम रूप से आवेदन कर सकते हैं, बशर्ते वे 31 दिसंबर 2023 तक ग्रेजुएट पूरा करने का सर्टिफिकेट प्रस्तुत कर सकें। जो भी उम्मीदवार SBI में पीओ बनने के लिए आवेदन कर रहे हैं, उनकी आयु 1 अप्रैल 2023 तक 21 से 30 वर्ष के बीच होनी चाहिए। उम्मीदवार जो सामान्य ईडब्ल्यूएस, ओबीसी कैटेगरी से संबंध रखते हैं, उन्हें आवेदन शुल्क के तौर पर 750 रुपए का भुगतान करना होगा। एससी, एसटी, पीडब्ल्यूबीडी उम्मीदवारों को किसी भी आवेदन शुल्क का भुगतान करने से छूट दी गई है। एक बार भुगतान किया गया आवेदन शुल्क किसी भी खाते में वापस नहीं किया जाएगा और न ही इसे किसी अन्य परीक्षा या चयन के लिए रिजर्व रखा जा सकता है। यहाँ देखें नोटिफिकेशन और अप्लाई लिंक।